गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है इलेवेंथ ऑफ मार्च 2024 और हम लोग करेंगे the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है जितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं, तो कुछ इंटरेस्टिंग से टॉपिक रहने वाले हैं आज। जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, अ, कुछ चेंजेस करने की बात कही है आधार कार्ड, क्योंकि आपको पता है कुछ साल पहले गवर्नमेंट ने एक रूल इंट्रोड्यूस किया था जिसमें यह कहा गया था कि जो वोटर आईडी है उस वोटर आईडी को हम लोग आधार कार्ड के साथ लिंक करेंगे। लेकिन यहाँ पे कुछ इश्यूज हैं, उस इश्यूज के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं जिसके बारे में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने भी कुछ चेंजेस करने की बात कही है। तो ये टॉपिक हम लोग करने वाले हैं इंडियन एक्सप्रेस वाले सेक्शन से। उसके अलावा इलेक्शन कमिश्नर ने हमारे कर दिया है रिजाइन। तो अभी हमारे पास दो हैं, एक है हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और एक बचे हैं इलेक्शन कमिश्नर। अभी क्योंकि उन्होंने रिजाइन कर दिया है अचानक से, अभी देखिए थोड़े दिन के बाद ही तो, अ, इलेक्शन की डेट अनाउंस होने वाली थी, उससे पहले उन्होंने रिजाइन कर दिया, तो कंट्रोवर्सी तो होगी ही। तो थोड़ा सा इसके बारे में बात करेंगे कि इलेक्शन कमिश्नर को कैसे अपॉइंट किया जा सकता है, कौन कमेटी अपॉइंट करेगी, पहले कैसे अपॉइंटमेंट होती थी, अब कैसे अपॉइंटमेंट होती है। हालाँकि इसके अंदर 80% कंटेंट जो है वो आपका पूरा रिवीजन वाला ही रहेगा। अगर आपने थोड़ा बहुत लक्ष्मीकांत पढ़ा है या करंट अफेयर पढ़ रहे हो, हमारे साथ जुड़े हुए काफी लंबे समय से, तो ये टॉपिक आपके बारे में उसको आपका आइडिया अच्छा खासा होगा। लेकिन अगर रिसेंटली अगर हमारे साथ जुड़े हो तो ये आपके लिए नया टॉपिक हो सकता है। आ, लेकिन ये वाला टॉपिक जो है मेंस के पर्सपेक्टिव से थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट नजर आता है, ये कॉन्टेक्स्ट। उसके अलावा टोल प्लाजा रूल्स के बारे में थोड़ा बात करेंगे। टॉपिक थोड़ा इंटरेस्टिंग है और हम सबकी लाइफ के साथ जुड़ा हुआ है। इंडिया में कैसे टोल प्लाजा के जो रूल्स हैं वो चेंज हो सकते हैं, कैसे हम लोग जीपीएस का यूज़ कर सकते हैं। और आपको नज़र आएगा अगर गवर्नमेंट अपने इसी आइडिया पे चलती रही और ये इम्प्लीमेंट हुआ तो कुछ सालों के बाद इंडिया से टोल प्लाजा पूरी तरह से खत्म हो सकते हैं। मतलब पैसा आपकी जेब से जाएगा, लेकिन वो टोल प्लाजा पे जो टाइम लगता है ना आपको, वो नहीं लगेगा। तो इस रूल के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। उसके अलावा एप्पल के ऊपर जो है एक बहुत बड़ा फाइन लगाया गया है यूरोपियन यूनियन के द्वारा, जिसे एंटी ट्रस्ट लॉ। तो आज थोड़ा सा उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग पढ़ेंगे ऐसा क्यों किया गया है, एप्पल अपनी पोजीशन का किस तरह से मिसयूज करता है, थोड़ा सा इस कॉन्टेक्स्ट में पढ़ेंगे इकोनॉमी वाले सेक्शन से। उसके अलावा इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में एक एडिटोरियल दिया हुआ है, हालाँकि टॉपिक रिपीटेड सा है, लेकिन फिर भी जो अभी आपको पता है कि भाई इलेक्टोरल बॉन्ड को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, उस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा बात करेंगे। तो है तो ये रिपीटेड सा टॉपिक, 80% कंटेंट तो सेम ही रहेगा, फिर भी रिवीजन के तौर पे आप, आपको अच्छा रहेगा ये, और आप इसको बेटर तरीके से याद भी कर सकते हो, मेमोराइज कर सकते हो। ठीक है, मेंस के पर्सपेक्टिव से इसको हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए बढ़ते हैं सीधा पहले टॉपिक पे। और पहले टॉपिक देखिए यहाँ पे हम लोग इलेक्शन उसमें इंडियन एक्सप्रेस से करने वाले हैं। Aadhaar and voter ID, why the election commission wants to amend election law.
पहले आपको ना मैं एक फॉर्म दिखाता हूँ, ये देखिए, ये है form 16, election commission of India का ये फॉर्म 16 है, application form for the new voters. ठीक है, अगर आप 18 प्लस हुए हो, आपका नया वोटर आईडी बनवाना है तो ये सिक्स फॉर्म सिक्स आपको भरना पड़ता है। ठीक है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। आपका लैंग्वेज जो मतलब आप यूज करते हो, पूरा नाम आपका यहाँ पे आता है, सरनेम आपका यहाँ पे आता है, ठीक है, middle name and all that, ये सब ठीक है चीज़ें, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। ठीक है, फादर मदर का सरनेम जो आप यूज करते हो एंड ऑल दैट, ठीक है, इंग्लिश में और नाम जो है सरनेम इंग्लिश में ब्लॉक लेटर्स में आप यहाँ पे लिखते हो। ये अपने अगर आप, और मुझे ऐसा लगता है मोस्टली बच्चे आप में से अठारह उन्नीस बीस के आसपास के ही हैं, अभी अभी आपने फॉर्म भरा भी होगा। दिक्कत यहाँ पे ये वाली है, ये इशू है, यहाँ पे लिखा हुआ है आधार नंबर। तो अगर आपके पास आधार कार्ड है तो अपना नंबर आप यहाँ पे ऐड करोगे। अगर आपके पास आधार नहीं है, I am not able to furnish my Aadhaar number because I don't have Aadhaar number, इसमें बहुत बड़ा इशू है। मतलब अगर आपके पास आधार है तो आप यहाँ पे भरिए one two three four five जो भी है। अगर आधार नहीं है तो आपको मेंशन करना पड़ेगा कि आपके पास आधार नहीं है, और आधार होना आपके पास मैंडेटरी है, क्योंकि आधार नहीं होगा तो बहुत सारी सुविधाएं आपको नहीं मिलेंगी। अब अगर आपके पास आधार है तो मतलब ये मैंडेटरी हो गया कि आपको भरना ही पड़ेगा। अगर नहीं है तो आपको बताना पड़ेगा कि हमारे पास आधार नहीं है। तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है कि आधार, ऐसा हो सकता है कि आपके पास आधार है लेकिन आप आधार नंबर देना ही नहीं चाहते हो। क्या यहाँ पे कोई ऐसा ऑप्शन है? नहीं है जी। आपके पास आधार कार्ड अगर है तो आपके लिए मैंडेटरी है, आपको आधार नंबर यहाँ पे देना ही पड़ेगा। होना क्या चाहिए था? होना चाहिए था आधार नंबर और ब्रैकेट में ऑप्शनल। हाँ, अब ठीक है, सिर्फ एक वर्ड ऐड करने से कितनी चीजें बदल गई। आपके पास आधार कार्ड है, आप देना चाहो तो दीजिए, नहीं देना चाहो तो मत दीजिए, क्योंकि यहाँ पे वर्ड ऑप्शनल है। अगर ऑप्शनल वर्ड नहीं होता मतलब वो मैंडेटरी हो जाता है। ये दिक्कत है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि ये दिक्कत है, ये ऑप्शनल वर्ड आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए, सारी दिक्कत सोल्व हो जाएगी। क्योंकि कोर्ट ने भी ये बात बोली है कि आधार कार्ड जो है ना, आप उसे मैंडेटरी नहीं बना सकते किसी भी केस में। हाँ, वो वॉलंटरी है, वॉलंटरी है। और आधार कार्ड आपके नेशनैलिटी का, इंडियन सिटीजन होने का प्रूफ नहीं है, ये तो आपको पहले से पता ही होगा। आधार कार्ड सिर्फ गवर्नमेंट सर्विसेज लेने का एक जरिया है, वो आपकी सिटीजनशिप का प्रूफ नहीं है। लेकिन वोटर आईडी वो आपके सिटीजनशिप का प्रूफ भी होता है। आधार कार्ड तो कोई जो इंडियन सिटीजन नहीं है उसके पास भी आधार कार्ड हो सकता है, लेकिन वोटर आईडी सिर्फ इंडियन सिटीजन के ऊपर पास ही हो सकता है। और अगर आप वोटर आईडी बनाते समय आधार कार्ड मैंडेटरी कर दोगे तो गड़बड़ हो जाएगी, मिसमैच ही हो गया ना। और वैसे भी अगर आप देखिए, जो वोटर आईडी कार्ड है वो कौन मैनेज कर रहा है? Election commission of India. Aadhaar card तो कौन मैनेज कर रहा है? यूआईडी कर रहा है। दो अलग अलग अथॉरिटी हैं, दो अलग अलग अथॉरिटी को आप कैसे मर्ज कर सकते हो एक ही प्रोसेस के अंदर? तो इसके अंदर पहले से काफी सारे इश्यूज थे। 2021 के अंदर इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट बिल आया था जिसके अंदर वोटर आईडी कार्ड और आधार को लिंक करने की बात कही गई थी। सरकार ने कहा हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो डुप्लीकेट एंट्री है, जो डबल एंट्री हो गई है, उसको हम लोग हटाना चाहते हैं। मजेदार बात यह है, उस बिल में लिखा हुआ है कि ये वॉलंटरी एक्सरसाइज है, मतलब आधार कार्ड देना चाहो या ना देना चाहो ये आपकी मर्जी है, ये वॉलंटरी है। लेकिन फॉर्म क्या कह रहा है? <laughs> फॉर्म कह रहा है कि ये मैंडेटरी है। अभी देखा आपने फॉर्म ना, फॉर्म तो मैंडेटरी कर रहा है। अगर फॉर्म के अगर ये वॉलंटरी होता तो उसके अंदर ऑप्शन लिखा होता आधार कार्ड की ब्रैकेट में, जो नहीं है। यही बात supreme election commission of India ने बोली है कि ये फ्रॉड है। फ्रॉड मतलब इन द सेंस कि गलत सिस्टम है, इसे दूर कीजिए। और उन्होंने सरकार को भी कहा है कि आप इसके अंदर अमेंड करिए दोबारा से, इसके अंदर या तो आप ऑप्शनल वर्ड का ऐड करिए या फिर इसको पूरी तरह से हटा दीजिए, ये वहां पे बोला गया है। ठीक है, बस इसके बारे में इतना ही आपको थोड़ा सा जानना था। अब देखिए जरा, भैया गोयल जी तो इस्तीफा दे चुके, ठीक है, और क्यों इस्तीफा दिया है इसके बारे में अभी तक कुछ पता नहीं है किसी को एग्जैक्टली। कुछ का कहना है कि उन्होंने इसलिए इस्तीफा दिया है क्योंकि जो राजीव कुमार जी हैं, हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, इनके साथ इनका थोड़ा झगड़ा था, आपस में बनती नहीं थी। खैर ये तो कंट्रोवर्शियल चीज़ें, हम तो इसमें बात नहीं करेंगे, क्योंकि अभी जब इलेक्शन की तैयारी चेक करने के लिए लोग वेस्ट बंगाल गए तो वहाँ पे कुछ इशू हुआ होगा, तो ऐसा कुछ लोगों का कहना है। लेकिन जो प्रेस रिपोर्ट आई है सामने, उसका कहना है कि इनके कुछ हेल्थ इश्यूज थे और हेल्थ इशू की वजह से शायद इन्होंने रिजाइन दिया। पता नहीं क्या सच्चाई है, कुछ भी हो सकती है। हाँ, लेकिन ये बात थोड़ा सा वियर्ड तो है कि इलेक्शन डेट अनाउंस होने वाली थी, उससे पहले इलेक्शन कमिश्नर ने जो है रिजाइन यहाँ पे कर दिया है। तो हमारे जो इलेक्शन कमीशन के अंदर तीन कमिश्नर होते हैं, अभी कितने रह गए? दो रह गए हैं। तो एक को जल्दी से जल्दी अपॉइंट तो करना ही है। तो टू हेड्स, मतलब यहाँ पे पहले ये देखिए, two heads better than one said Supreme Court on chief election commissioner solitary vigil. ठीक है, मतलब एक से दो भले, दो से तीन भले, अब तीन नहीं है तो क्या ही कर सकते हैं, दो से काम चलाना पड़ेगा। लेकिन बहुत ही जल्दी एक कमेटी जो कि हेड की जाएगी प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, नए इलेक्शन कमिश्नर को जल्दी से जल्दी अपॉइंट यहाँ पे किया जाएगा। तो एक तो थोड़ा सा आपको ये पता होना चाहिए अपॉइंटमेंट की प्रोसेस क्या होती थी पहले। ठीक है, अब इसके अंदर अमेंडमेंट कर दिया गया है। देखिए, इलेक्शन कमिश्नर को प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, ये तो आपको पहले से पता ही होगा। ठीक है, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं इनको भी प्रेसिडेंट के द्वारा ही अपॉइंट किया जाता है।
Right. Chief election commissioner is usually a senior member of the election commission. अभी गोयल जी ने जो रिजाइन दिया है ना, ये अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनने की दौड़ में सबसे आगे थे, बन सकते थे, लेकिन अभी तो नहीं बनेंगे क्योंकि रिजाइन ही हो गया है। तो प्रेसिडेंट जब अपॉइंट करता है इलेक्शन कमिश्नर को, तो वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ कंसल्ट करते हैं। ये प्रोसेस पहले होती थी, अभी भी यही होगी, थोड़ा सा चेंज हुआ है इसके अंदर, बता दे दूँगा आपको क्या हुआ है वो बता दूँगा आपको मैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो कुछ नामों को रिकमेंड करते हैं इलेक्शन कमिश्नर के लिए, प्रेसिडेंट को नामों को रिकमेंड करते हैं। ये रिकमेंडेशन किस बेस पे होती है भैया? उनकी एक्सपर्टीज, उनके एक्सपीरियंस, उनकी सुटेबिलिटी, उनके ट्रैक रिकॉर्ड के बेसिस पे होती है। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इसके बारे में कुछ बताता नहीं है कि कैसे अपॉइंटमेंट होनी चाहिए, उसकी उनकी क्वालिफिकेशन के बारे में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कोई बात नहीं करता है। तो फिर कौन अपॉइंट करता है? अब गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, ठीक है। लेकिन ये प्रोसीजर अभी हो गया चेंज। चेंज ये इसलिए हो गया कि मान के चलिए पहले गवर्नमेंट अपॉइंट करती थी, अब ऐसा हो सकता है कि कोई गवर्नमेंट अपने फेवरेट कैंडिडेट को बना दे, ऐसा हो सकता था। तो फेवरेटिज्म तो हर जगह होता ही है भाई। अब उसके अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पीआईएल फाइल की फाइल की गई, और पीआईएल में ये कहा गया कि साहब देखिए, क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट के बारे में खास क्लियर बात नहीं करता है, तो गवर्नमेंट अपने फेवरेट कैंडिडेट को बना देती है, तो इसके बारे में कुछ ना कुछ करिए आप। सुप्रीम कोर्ट ने कहा बात तो तुम्हारी ठीक है, गड़बड़ तो हो सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि एक तीन मेंबर की कमेटी बनेगी, वो कमेटी इलेक्शन कमिश्नर के लिए जो नाम जाएँगे वो रिकमेंड किया जाएगा प्रेसिडेंट को। उसके अंदर कौन कौन होंगे? प्राइम मिनिस्टर साहब होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे और chief chief justice of India होंगे। और इन तीन लोगों की मेजोरिटी जिसका नाम क्लियर करेगी उसको ही बनाया जाएगा, ठीक है। ये बात गवर्नमेंट को थोड़ी खास अच्छी लगी नहीं। गवर्नमेंट ने कर दिया अपॉइंटमेंट, अमेंडमेंट कर दिया कानून के अंदर, ठीक है। तो 1991 का जो कानून था उसको नए कानून के साथ रिप्लेस कर दिया, और उस नए कानून में यह कहा गया कि इलेक्शन कमिश्नर या चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो अपॉइंट करेगी वो एक तीन मेंबर की कमेटी होगी, जिसके अंदर कौन होंगे? हमारे पीएम साहब होंगे, एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर होंगे और लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे। मतलब जो सीजीआई थे भैया, सीजीआई का नाम यहां से कट कर दिया, ठीक है।
अब फिर से हंगामा हो गया, क्योंकि इसमें से दो लोग तो सरकार से ही हैं, गवर्नमेंट से ही हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्शन कमिश्नर या चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इलेक्ट अपॉइंट करने की जो पावर है किसके हाथ में आ गई, गवर्नमेंट के हाथ में आ गई। तो फेवरेटिज्म तो फिर से हो सकता है। हालांकि ये मामला अभी कोर्ट में है, बट स्टिल अभी ये प्रेजेंट यही प्रोसेस फॉलो की जाएगी कि इलेक्शन कमिश्नर को या चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करने के लिए कमेटी बनेगी जिसके अंदर पीएम होंगे, कैबिनेट मिनिस्टर होंगे और लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे। ये रिकमेंडेशन जो है वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा, ठीक है। प्रेसिडेंट साहब जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से थोड़ा कंसल्ट करेंगे और उसके बाद नामों को अपॉइंट कर दिया जाएगा। तो सरकार ने फिलहाल ये कहा है क्योंकि गोयल जी ने यहाँ पे रिजाइन कर दिया है, तो 15 मार्च तक एक नए इलेक्शन कमिश्नर को हम लोग अपॉइंट यहाँ पे कर देंगे। तो ये जो तीन मेंबरी कमेटी है वो उन नामों को रिकमेंड करेगी। ये कुछ कंटेंट आपके लिए मैंने सेल्फ स्टडी के लिए डाला हुआ है। हालांकि ये एक स्टैंडर्ड सा टॉपिक है, स्टैटिक सा टॉपिक है, जो आपकी लक्ष्मीकांत के अंदर भी अच्छे से दिया हुआ है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को लेके जो आर्टिकल्स हैं, उनकी जो पावर्स हैं, उनके जो फंक्शंस हैं, वो थोड़ा सा आप प्लीज़ आप वहाँ पे जाके भी देख सकते हैं। थोड़ा हिस्ट्री वगैरह जाननी है तो आप जान ही सकते हो, कोई इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पहले हमारे यहाँ पे सिर्फ एक ही इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, फिर 1989 के अंदर उसके अंदर अमेंडमेंट किए गए तो दो लोगों को नया ऐड किया गया, फिर से एक हो गए, फिर से तीन हो गए। तो फिलहाल ये है पूरे का पूरा मामला कि भाई तीन इलेक्शन कमिश्नर हमारे पास होते हैं, दो इलेक्शन कमिश्नर, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, तीन मेंबर की कमीशन होता है, ठीक है। छः साल का एक फिक्स टेन्योर वैसे इनका होता है 65 की एज तक, लेकिन इसके अंदर भी कुछ चेंजेस यहाँ पे हुए हैं। तो ये थोड़ा सा आप प्लीज़ अपना लक्ष्मीकांत वगैरह को प्रेफर करके पढ़ सकते हैं। प्रोसीजर क्या है रिमूवल का वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये तो सेल्फ स्टडी के लिए मैंने डाला है क्योंकि ये स्टैटिक पार्ट है, Current Affairs का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो आप उसको आप प्रेफर करें लक्ष्मीकांत से, हो सकता है यहाँ से एक आधा पॉइंट जो है वो छूट गया, पॉसिबिलिटी हो सकती है, बट फिर भी रिवीजन का आप यहाँ से कर सकते हो। अगर आपने टॉपिक पहले बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है तो फिर आप लक्ष्मीकांत स्टैंडर्ड बुक को ही प्रेफर करें। ओके, चलिए, introducing a new toll collection system, कितनी अच्छी बात है। अगर आपने कभी गाड़ी वाड़ी में यात्रा की है तो टोल तो आपने भरा ही होगा, है ना। कभी कभी तो टोल से काफ़ी परेशान हो जाते हैं क्योंकि अगर आपको सौ डेढ़ सौ किलोमीटर किसी सड़क पे जाना है तो आपका दो सौ ढाई सौ रुपये तो टोल ही लग जाता है, डिपेंड करता है आप कौन से व्हीकल में जा रहे हो, राइट। तो परेशानी तो होती है। चलो ठीक है, आप रोड का यूज़ कर रहे हो तो टोल भी आप पे कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहाँ पे जो टाइम लगता है कई बार वो तो बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग हो जाता है। तो उसको सारे प्रोसीजर को चेंज करने के लिए अभी नितिन गडकरी जी ने पार्लियामेंट के अंदर कुछ अच्छी अच्छी बातें बोली है, सुनने में बहुत अच्छा लगता है, इंप्लीमेंटेशन जब होगा तब की बात है।
क्योंकि अगर आपको पता है कि एक सिस्टम हम लोग यूज करते हैं आज तक, आज आजकल फास्टैग, राइट। अगर आप गाड़ी वाड़ी चलाते हैं, घर में कोई चलाता है, तो आपको फास्टैग सिस्टम का पता ही होगा। फास्टैग सिस्टम जो है वो अभी हर व्हीकल के लिए मैंडेटरी कर दिया गया है, मतलब जो फोर व्हीलर्स हैं या उससे बड़े व्हीकल हैं, मैंडेटरी कर दिया गया है। आप क्या करते हो, फास्टैग खरीदते हो, ठीक है। वो फास्टैग आपके बैंक से लिंक होता है। उस फास्टैग के अंदर आप पैसे, मतलब लाइक अ वॉलेट होता है ये, है ना, जैसे प्रीपेड आप एयरटेल का रिचार्ज करवाते हो वैसा होता है। जब आप किसी टोल टैक्स पे जाते हो तो वहाँ पे आपका फास्टैग स्कैन हो जाता है। उस स्कैन करने से आपके जो पैसे हैं वॉलेट में वो कट जाते हैं। फिर आप फास्टैग को रिचार्ज कराते हैं। फिलहाल हम लोग ये सिस्टम यूज़ करते हैं। हालाँकि फास्टैग की शुरुआत 2016 में हुई थी, लेकिन अभी 2021 में फास्टैग को मैंडेटरी किया गया, और अभी 2024 चल रहा है, मतलब उस प्रोसीजर को आठ साल हो गए हैं। शुरुआत हो गया था 2016 में, मैंडेटरी कब हुआ 2021 में। अभी इंडिया में आप मान के चलिए कि 98.9% व्हीकल्स के पास फास्टैग है। तो आठ साल लग गए हैं इंप्लीमेंटेशन में। और अभी गडकरी जी ने अनाउंसमेंट किया है कि हम लोग जीपीएस सिस्टम को मैंडेटरी कर देंगे। तो सोच के देखिए 2024 चल रहा है, तो 2032 या 2034 तक ये चीज़ हो सकती है। मतलब सात आठ साल तो इसमें लगेगा, क्योंकि आप खुद देखो ये बड़ा थोड़ा थोड़ा इम्पॉसिबल सा नजर आता है। कैसे? इन्होंने कहा देखिए भाई, हम लोग क्या करेंगे ना, फास्टैग को हटाएँगे, तो क्या सिस्टम यूज करेंगे, जीपीएस का यूज करेंगे। जीपीएस का यूज करेंगे तो इसमें होगा क्या, हर व्हीकल के अंदर में, हर व्हीकल में एक जीपीएस सिस्टम हम लोग सेटअप करेंगे, ठीक है, जिसे कहा जाता है ऑन बोर्ड यूनिट। ये एक ट्रैकिंग डिवाइस होगी, आपके व्हीकल के अंदर डालेंगे इसको हम लोग। इससे ये पता चलेगा जीपीएस का यूज करके कि आपका गाड़ी कहाँ पे जा रही है, वो उसको हर टाइम ट्रैक करेगा। और वो जो मैपिंग की जाएगी वो गगन सिस्टम का यूज करके की जाएगी, जो कि हमारा खुद का नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। काफ़ी एक्यूरेट होता है, दस मीटर तक की एक्यूरेसी इसके अंदर हो सकती है। मतलब एक गाड़ी अगर आपकी रोड पे चल रही है, कहाँ पे उसने एंट्री किया, कहाँ पे उसने एग्जिट किया, ये सब जीपीएस और गगन का सिस्टम का यूज करके होगा। अब मान लो यहाँ पे एक टोल टैक्स है, आपकी गाड़ी ने यहाँ से एंट्री करी तो उसको पता चल जाएगा कि भैया गाड़ी एंट्री हो चुकी है। आप चल रहे हो पचास किलोमीटर, आप चले पचास किलोमीटर के ऊपर, जैसे ही आप गाड़ी सड़क सड़क से नीचे उतरे तो ये पता चल जाएगा जीपीएस और गगन का यूज करके कि ये गाड़ी पचास किलोमीटर तक चल चुकी है, क्योंकि आपको ट्रैक कर रहा है। जैसे आपकी गाड़ी टोल टैक्स से वाले रोड से नीचे उतरेगी, आपका पैसा तुरंत कट जाएगा आपके अकाउंट से। कोई बीच में टोल टैक्स नहीं, कोई रुकावट नहीं, बस आइए और जाइए, सीधा सीधा सिस्टम हो जाता है। सुनने में तो बहुत जबरदस्त लग रहा है, ठीक है। और यही नहीं, बीच बीच में हम लोग क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे कहीं ऐसे एक कुछ कैमरा टाइप का लगाएँगे, सीसीटीवी कैमराज वगैरह, जो आपको लगातार ट्रैक करते रहेंगे कि ये व्हीकल अगर यहाँ से एंट्री किया है तो क्या ये वो एक्चुअली वही व्हीकल है जो यहाँ पे आया हो। तो यहाँ पे आपको सीसीटीवी कैमरे लगे होंगे, यहाँ पे सीसीटीवी कैमरे लगे होंगे, वो आपको चेक करता रहेगा ताकि कुछ फॉल्स कैलकुलेशन वगैरह ना हो। सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, राइट? लेकिन चैलेंज है, बहुत सारे चैलेंज है। चैलेंज सबसे बड़ी बात यह है कि भाई मान के चलो किसी के अकाउंट में पैसा ही नहीं है, पैसा ही नहीं, आप सड़क पे चढ़ गए, अब क्योंकि टोल टैक्स तो है नहीं, रोकोगे रो, आपको कोई रोक सकता नहीं है। अगर आपके अकाउंट में पैसा ही नहीं है, सबसे बड़ी बात। और वो इंडिया में है, यहाँ तो बहुत सारे लोग हैं चढ़ जाते हैं सड़क के ऊपर, कोई दारू पी के चढ़ेगा, कोई ऐसे मजाक मजाक में चढ़ जाएगा। आपके डिजिटल वॉलेट जो है खाली है, और मान लो आपके डिजिटल वॉलेट है आपके पास, लेकिन वो उस सैटेलाइट सिस्टम के साथ अटैच ही नहीं है, क्योंकि देखिए बैरियर तो है नहीं, कोई रोक सकता नहीं आपको। अब हो सकता है कुछ लोग ऐसे होंगे इंडिया में जो वो ट्रैकिंग सिस्टम है, जो डिवाइस होगी उसको ही स्विच ऑफ कर दोगे। <laughs> ऐसा हो सकता है। आप सड़क पे चढ़े, आपने स्विच ऑन किया, लेकिन सड़क पे चढ़ने के बाद आपने उसको रोका, स्विच ऑफ कर दिया। जब स्विच ऑफ ही हो गया तो कौन ट्रैक करेगा? बात ही खत्म हो गई पूरी की पूरी। कुछ हमारे यहाँ पे ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो एक ट्रक, जो बड़ा ट्रक होता है, उसके ट्रैकिंग डिवाइस को, उसके ट्रैकिंग डिवाइस के ऊपर ना गाड़ी एक कार का ट्रै- अ, जो है वो डिवाइस लगा देंगे। अब क्योंकि ट्रैक का कार का टोल टैक्स कम होता है, ट्रक का ज्यादा होता है, लोग बड़े शैतान हैं, बड़े चालाक हैं, कार वाला ट्रक के ऊपर लगा के चलेंगे। उसको क्या पता चलेगा, उसको तो लगेगा कार का ट्रैकिंग सिस्टम है, वो तो कार के हिसाब से पैसे काटेगा आपके अकाउंट से, लेकिन चला रहे भैया आप ट्रक। ये कैसे होगा? ये बहुत बड़े बड़े इश्यूज हैं, बहुत बड़े इश्यूज हैं। और क्योंकि हमारे यहाँ पे ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है जो इस तरह की हाई लेवल टेक्नोलॉजी को अडेप्ट कर ले, राइट? अब ये इन्होंने कहा है कि हम लोग बीच में कुछ सीसीटीवी वगैरह लगाएँगे और इसको मतलब आप एक तरह से gantry mounted automatic number plate recognition कर सकते हो। इसको मतलब जैसे आपने गाड़ी ने यहाँ से एंट्री किया सपोज, और यहाँ से एंट्री करने के बाद बीच में जो है एक सिस्टम लगाया जाएगा, काइंड ऑफ सीसीटीवी, इसे हम लोग जो है एएनपीआर बोल सकते हैं। ये क्या करेगा, आपकी नंबर प्लेट को ट्रैक करेगा, ताकि ये पता चलता रहे कि यही सेम व्हीकल है जो वहाँ से आ रहा है। लेकिन क्या इंडिया में इतनी हाई क्वालिटी लाइसेंस प्लेट है? Answer is no. कुछ सिटीज को छोड़ के, कुछ स्टेट्स को छोड़ के इंडिया में इतनी हाई क्वालिटी लाइसेंस प्लेट ही नहीं है। अब किसी नंबर बारिश हो गया, ठीक है, किसी की नंबर प्लेट साफ दिखाई नहीं दे रही है, उसके ऊपर मिट्टी लग गया, धूल लग गई, तो कैसे ट्रैक करेगा भाई?
मतलब वो गाड़ी पहले घर से चलने से पहले चमका के जानी पड़ेगी, साफ करके जानी पड़ेगी। बीच में बारिश वगैरह कुछ हो गया तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई देखो गा, गाड़ी रोको, नंबर प्लेट साफ करनी है, क्योंकि ट्रैकिंग सिस्टम लगा हुआ है। ये प्रैक्टिकल इश्यूज आएँगे सामने जब इस सिस्टम को किया जाएगा। अब इसमें एक बड़ी बात प्राइवेसी वाली भी है, क्योंकि ये सारे का सारा डेटा तो सरकार के पास होगा। अब गवर्नमेंट हमेशा आपको ट्रैक करती रहेगी, कहाँ जा रहे हो, कितना दूर जा रहे हो, तो ट्रैकिंग तो होगा, क्योंकि आपकी व्हीकल का हर लोकेशन अभी सरकार के पास है। तो क्या इसको मिसयूज नहीं किया जा सकता? हंड्रेड परसेंट किया जा सकता है इसको मिसयूज। इतने बड़े लेवल पर डेटा गवर्नमेंट के पास जाएगा तो उसके लिए यूज कर सकती है। तो वो प्राइवेसी कैसे इंश्योर करेंगे? सरकार ने कहा कि देखो हम लोग क्योंकि जीपीएस का सिस्टम सिर्फ ट्रैकिंग के लिए कर रहे हैं, डेटा के लिए नहीं कर रहे हैं, उसके लिए हम लोग गगन का यूज कर रहे हैं जो कि इंडियन सिस्टम है। तो ये पूरे का पूरा डेटा अमेरिका के पास तो नहीं जाएगा, क्योंकि जीपीएस तो अमेरिकन है। दूसरी बात, जो हमारा पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन एक्ट 2023 है, इसका यूज करके हम लोग यूजर्स की प्राइवेसी को इंश्योर करेंगे, ऐसा फिलहाल ये कहा गया है। हालाँकि बहुत सारे लोग इसको विरोध कर रहे हैं बड़े बुरे तरीके से कि इससे तो सरकार हर सिटीजन के ऊपर ट्रैकिंग लगा देगी भाई, है ना, आप कहाँ जा रहे हो, नहीं जा रहे हो, हर चीज़ आपकी पता चलती रहेगी, कहाँ की प्राइवेसी है। तो ये कुछ नया सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ होगा फ्यूचर में, अभी तो मुझे नहीं लगता इसका कुछ चांस है। हालाँकि गडकरी जी इस बात को कई साल से बोल रहे हैं, 2020 से गडकरी जी इस बात को बोल रहे हैं हम ऐसा कुछ करेंगे करेंगे करेंगे, हमेशा पार्लियामेंट में बोलते हैं। अब चार साल तो हो गए हैं, इम्प्लीमेंटेशन अब तक तो इसका कहीं हुआ नहीं। मान के चलो चार पाँच साल दस साल इसमें और लग सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे फ्लोज हैं, उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास नहीं है, उस तरह के व्हीकल्स हमारे पास नहीं है, है ना। बहुत बड़ी बात है ये, बट लेट्स सी कब इंप्लीमेंट होगा। But yes, this is what is proposed by government. ठीक है, चलिए। तो भैया एप्पल के ऊपर लगाया गया है फाइन 1.8 बिलियन डॉलर्स का फाइन लगाया गया है। उतना बड़ा टॉपिक नहीं है ये, मतलब ये पर्टिकुलर टॉपिक उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ एग्जाम में एग्जाम्पल देने के अलावा आप इसका यूज कर सकते हो। एंटी ट्रस्ट और कंपटीशन लॉज, मोनोपोली, अगर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कभी तो यस वहां पे आप ये एग्जाम्पल दे सकते हो। जैसे गूगल के ऊपर फाइन लगाया गया इंडिया में कि भैया गूगल अपने प्लेटफॉर्म का, अपनी मोनोपोली का मिसयूज करता है। आप सोच के देखें, जब आप मोबाइल फ़ोन खरीदते हो तो आपके मोबाइल फ़ोन में Google Pay by default application download होके आती है। क्यों भाई, हम आपसे ही क्यों पेमेंट करें, हम तो किसी और प्लेटफॉर्म से करेंगे। लेकिन क्योंकि गूगल पे बाय डिफॉल्ट हो रहा है इंस्टॉल, तो लोग ज़्यादातर गूगल प्ले ही यूज प्ले पे ही यूज़ कर लेते हैं। जब आप सर्च इंजन में सर्च करते हो जाके, तो वहां पे गूगल सर्च बाय डिफॉल्ट होता है। ये सब गूगल अपनी पावर का बेसिकली मिसयूज करता है, एक तरह से आप ये मान के चलिए। ऐसा ही कुछ कुछ जो है यूरोप के अंदर भी हुआ। जो एप्पल का म्यूजिक सिस्टम है, एप्पल म्यूजिक, उससे लोग म्यूजिक खरीदते हैं, सॉन्ग्स परचेज करते हैं, एल्बम्स परचेज करते हैं और पैसा पे करते हैं। ये सारे का सारा किया जाता है एप्पल की ऐप से, एप्पल की वेबसाइट से नहीं, नो, एप्पल की ऐप से। अब कंपटीशन में तो और लोग भी हैं, जैसे स्पॉटिफाई, आप यूज शायद करते ही होंगे स्पॉटिफाई का, आजकल तो काफी लोग यूज करते हैं। स्पॉटिफाई को एप्पल के डिवाइसेस में मतलब उतना अच्छे से नहीं दिखाया जाता, ठीक है। कई बार तो ऐसा देखा गया है कि स्पॉटिफाई की ऐप इंस्टॉल ही नहीं होती आईफोन के अंदर, क्योंकि वो राइवल है ना उसका, एप्पल का। स्पॉटिफाई के जो प्लान है वो सस्ते होते हैं और काफ़ी ज़्यादा स्पॉटिफाई तो आप फ्री में भी यूज़ कर सकते हो। तो भाई जब लोग ऐप फ्री में मिल रहा है तो एप्पल क्यों करेंगे? एक तो ये मिसयूज़ हो गया अपनी पावर का एप्पल ने जो किया है। दूसरी बात, मान लो एप्पल पे एक, एप्पल की ऐप के ऊपर एक सॉन्ग मान लो वो पाँच डॉलर का है, एप्पल की वेबसाइट पे वही सेम सॉन्ग आपको दो डॉलर का मिलेगा। लेकिन एप्पल अपने कस्टमर्स को ये कभी बताता ही नहीं कि आप मेरी वेबसाइट पे जाके दो डॉलर में खरीद लो। ऑल्टरनेट चीपर ऑप्शन बताता ही नहीं यूजर को। तो मजबूरी में यूजर क्या करता है, ऐप से ही उसको परचेज करने की कोशिश करता है। इससे एप्पल बहुत पैसा बनाता है और हर सॉन्ग खरीदे जाने पे थर्टी परसेंट का कमीशन लेता है एप्पल। बाकी सेवेंटी परसेंट का कमीशन उस पर्सन के पास जाता है, उस कंपनी के पास जाता है जिसने वो सॉन्ग बनाया हुआ है। तो इस तरह से अपनी पोजीशन का मिसयूज किया जाता है। यही गूगल भी करता है, यही एप्पल भी कर रहा है। तो अपनी डोमिनेटिंग पोजीशन का फायदा उठा रहा है। तो यूरोपियन यूनियन वाले ने कहा भाई उनका जो एंटी ट्रस्ट कानून है, उन्होंने कहा कि भाई देखो ये तो गड़बड़ हो रही है, आप तो पूरे के पूरा मार्केट से कंपटीशन ही खत्म कर दे रहे हो, आप तो अपनी पोजीशन का अनफेयर ट्रेडिंग प्रैक्टिसेस के लिए यूज कर रहे हो, तो इसीलिए आपको मिलेगी सजा। तो उनके ऊपर 1.8 बिलियन यूरो का लगाया गया है फाइन, जो कि बहुत बड़ा फाइन है। उन्होंने कहा एप्पल को भाई आप तो गेट कीपर हो। गेट कीपर मतलब आप कि आप किसी किसको अलाउ करोगे या किसको नहीं अलाउ करोगे, ये तो आप कर रहे हो, जबकि ये गेट ओपन होना चाहिए। कॉम्पिटिटर्स को भी उतना ही हक है मार्केट में ग्रो करने का जितना आपको है। लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, लेकिन you are a gate keeper. जो एप्पल वाले हैं आप उनको अलाउ कर रहे हो, जो नॉन एप्पल वाले हैं उनको अलाउ नहीं कर रहे हो। इवन आप अपनी ऐप स्टोर के ऊपर थर्ड पार्टी ऐप्स को अलाउ ही नहीं करते हो। तो ये एंटी ट्रस्ट लॉ के वायलेशन है और इसलिए हम आपके ऊपर लगाएँगे फाइन। हालाँकि एप्पल ने कहा है कि देखो गलत बात है ये, ऐसा मत करो, क्योंकि आपने मुझे कोई ऐसा सॉलिड एविडेंस नहीं दिया कि मैं अपनी पावर का मिसयूज कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि देखो ये सब बोलने की बातें हैं, आप कर रहे हो, बात खत्म। तो अभी शायद एप्पल इसको अपील करेंगे क्योंकि 1.8 यूरो बिलियन बहुत ज़्यादा होता है। तो देखते हैं अपील करने से आगे क्या होगा, इस मामले को थोड़ा बहुत हम लोग देखेंगे, बट अभी फिलहाल के जो है यही केस बनता है। ठीक है, चलो थोड़ा आगे बढ़े।
Electoral bond the State Bank and the art of evasion. ठीक है, मैंने इसमें आपको एक डिसेंट सा कंटेंट यहाँ पे प्रोवाइड करवाया है। इलेक्टोरल बॉन्ड क्या होते हैं, ठीक है, अब, अब उसके लिए क्या क्या कंडीशंस होती हैं, राइट। ये थोड़ा सा डिटेलिंग मैंने आपको दिया है, कौन कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को कौन कौन सी ईयर में कितना कितना डोनेशन मिला हुआ है। ठीक है, इसको हल्का सा देख लेना है एक बार, रट्टा मत मारना है इस पॉइंट के ऊपर। बट फिलहाल मामला ये बनता है कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो सरकार ने इंट्रोड्यूस किया था, इसे कॉन्स्टिट्यूशन, इसे जो है सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया है। ठीक है, इलेक्टोरल बॉन्ड हजार रुपये, ten thousand, one lakh, ten lakh, one crore का हो सकता था। इलेक्टोरल बॉन्ड आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से खरीदते हो, किसी और बैंक से नहीं खरीद सकते। ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से आप इलेक्टोरल बॉन्ड परचेज करते हो, उस इलेक्टोरल बॉन्ड को आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को देते हो, वो पॉलिटिकल पार्टी उस बॉन्ड को बाद में अपने किसी अकाउंट में रिडीम करवा सकते हैं। ये एक सिंपल प्रोसेस होता था। इसमें सबसे बड़ी इशू ये था कि जो डोनर है, जो किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट कर रहा है, उसके ऊपर उसका नाम मेंशन नहीं होता था। ठीक है, अनोनिमस होता था, नाम मेंशन नहीं होता था। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई ये तो गलत बात है, हमारी तो डेमोक्रेसी है, हमारे यहाँ पे वोटर को पूरा अधिकार है ये जानने का कि किस पॉलिटिकल पार्टी को कौन डोनेशन दे रहा है, कितना डोनेशन दे रहा है, क्योंकि ये उसका अधिकार है। और उस बेसिस पे इलेक्टोरल बॉन्ड को जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। ये तो किया ही किया, साथ के साथ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को भी कहा गया कि आप जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी ये बताइए कि 2019 और अब तक किस किस ने बॉन्ड परचेज किए हैं, कितने बॉन्ड परचेज किए हैं, उनका नाम बताइए, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को कितना डोनेशन गया है, सब कुछ मुझे बताइए। मतलब इलेक्शन कमीशन को बताइए, इलेक्शन कमीशन उसको अपने अपनी जो है वेबसाइट पे डिक्लेयर करेंगी हर किसी का नाम, किसने कहां परचेज किया, कितना परचेज किया, कितनी पॉलिटिकल पार्टी को दिया, वो सब मुझे बताइए, सब बताइए। उस समय तो एसबीआई ने बोला चल ठापे साहब ठीक आपको बता देंगे, लेकिन अब एसबीआई कह रहे हैं कि सर मैं आपको नहीं बता सकता, मुझे प्लीज चार महीने का टाइम दीजिए, क्योंकि आप जितना समझ रहे हो ना, ये प्रोसेस उतना आसान है नहीं। उन लोगों के नाम जानना, बॉन्ड के वैल्यू जानना, किस पॉलिटिकल पार्टी को गया, कब गया, ये डिटेलिंग उतनी आसान नहीं है, क्योंकि ये डिटेल अलग अलग जगह पे है, कोई हमारे पास सेंट्रल डेटाबेस नहीं है इसके लिए।
कितने नंबर ऑफ बॉन्ड परचेज किए गए, ये अलग डिजिटली स्टोर किया गया है। जिन लोगों ने परचेज किए हैं इलेक्टोरल बॉन्ड, यानी कि जो डोनर हैं, उनके नाम को फिजिकली स्टोर किया गया है मुंबई वाली ब्रांच में। तो दोनों चीजें अलग अलग हो गई ना, तो मुझे लगेगा टाइम। ठीक है, किस डेट को कौन सा बॉन्ड इशू किया गया, ये आपको मैच करना पड़ेगा डोनर के नाम से, डेट से। और ये सब क्योंकि अलग अलग जगह पे स्टोर किया गया है, कुछ फिजिकल फॉर्म में स्टोर किया गया है, कुछ डिजिटल फॉर्म में स्टोर किया गया है, इसलिए सबको मैच करना उस इंफॉर्मेशन को और एक रोबस्ट डेटा रिलीज करना, ये बहुत मेहनत का काम है। तो प्लीज मुझे चार महीने का एटलीस्ट समय दीजिए, तब तक तो इलेक्शन हो जाएँगे। तो बेसिकली एसबीआई का ये कहना है कि इलेक्शन के बाद मैं आपको डिटेलिंग दूँगा, इलेक्शन से पहले नहीं दे सकता। 2019 से लेके अभी तक twenty two thousand two hundred seventeen electoral bond purchase किए गए, ठीक है, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेट किए गए। डोनर के नाम्स जो एसबीआई के पास हैं, उन नामों की लिस्ट एक सील्ड कवर में मुंबई की ब्रांच में भेजी गई है, ठीक है। उनकी डिटेल, मतलब वो कौन सी पॉलिटिकल पार्टी ने कब कैश करवाए हैं, वो सारी डिटेल भी मुंबई के पास, मुंबई की ही ब्रांच में है। तो कम से कम ये तो रिलीज करो, एटलीस्ट इतना तो कर सकते हो। एसबीआई ने कहा कि नहीं साहब, इसमें भी बहुत टाइम लगेगा, आसान नहीं है। तो चार महीने का समय मांगा है। और एस सुप्रीम कोर्ट ने तो ये भी कहा है एसबीआई को कि मैं आपके ऊपर कंटेम्प्ट का कोर्ट लगा सकता हूँ, कंटेम्प्ट का केस, क्योंकि आपने मेरी बात नहीं मानी है। तो एसबीआई ने यहाँ पे एक जेन्युइन सा रीजन दिया। अब ये पता नहीं जेन्युइन है नहीं है, दिखने में तो जेन्युइन ही लग रहा है, ठीक है, क्योंकि इतना आसान नहीं है तो पिछले चार पाँच साल की डिटेल निकालना और वो सब मैच वैच करना। बट खैर वो एक अलग बात है जो सुप्रीम कोर्ट में हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। बट फिर भी सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि जो राइट टू वोटर है, है ना, voters right to know information, वो बहुत ज़रूरी है। ये हमारे फंडामेंटल राइट का पार्ट है। कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को कितना कंट्रीब्यूशन दिया गया है, ये एक वोटर का राइट है। क्योंकि आप मान के चलिए इंडिया में 94% जो डोनेशन हुआ है वो वन करोड़ के इलेक्ट्रल बॉन्ड के थ्रू हुआ है। अब मेरे जैसा आदमी तो वन करोड़ डोनेट नहीं कर सकता। ये तो ये तो सीधी सी बात है, कौन कर रही है? बड़ी बड़ी कंपनीज कर रही हैं, कॉर्पोरेट फंडिंग हो रही है। और कोऑपरेटिव फंडिंग का सीधा सीधा सा मतलब ये है कि ये एक क्रोनी कैपिटलिज्म का एक सीधा सीधा सा एक एग्जांपल नजर आता है। कोई कंपनी किसी पॉलिटिकल पार्टी को दस करोड़ अगर डोनेट करेगी तो भाई फ्री में तो नहीं कर रही है ना, ये तो पूरी तरह से फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नजर आ रहा है, ऐसा कोर्ट ने ऑब्जर्व किया है। तो कोर्ट ने कहा कि जल्दी से जल्दी इनके नाम मुझे बताओ, जनता को पता चलना चाहिए इलेक्शन से पहले, क्योंकि ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है अंडर आर्टिकल 91 ए, तो हमारा फंडामेंटल राइट है।
ये बनता है पूरा का पूरा मामला। अब देखते हैं इसमें आगे क्या होगा, क्योंकि मामला तो कोर्ट में गया हुआ है, ठीक है। बाकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन इलेक्ट्रल बॉन्ड की आपको मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, कुछ एडिशनल आर्टिकल भी आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।